सच्छ्रियकाल मेहा दिपीका खोसलात टीवी पंजाब दे खबरा दे इस बुलिटन जित्वाटा स्वाकत है सब्तो पहला चात पौंदे यां आज दियां खास-खास खबरा उते आमादमी पार्टी दी सरकार बनन उते हर्याना च मुफ्त बिजली दाववादा कैबिनेट मंत्री हर्पाल सिंग चीमा ने कहा हर्याना च चल रहे अंदोलन वेच अर्विंद केजिवाल ते पगवंत मान वी लेंगे हिस्सा पंजाब दे मंत्री ते विदायक वी चान के हर्य सिख दंग्या दे दोशी जगदीश टाइटलर नूँ जमानत मिलन उत्ते गर्माई सियासत सुखवीर बादल ते मंजिंदर सिंग सिर्सा ने टाइटलर दी जमानत दा कीता विरोध राजवाना दी पैन कमल दी कौर ने भी जमानत उत्ते इत्रास जताया 22 अगस्त नूँ चन्डिगर्च शुरू होवेगा दिली वांग वड़ा मोर्चा पंजाब दियां 16 किसान जथे बंदियां ने मीटिंग तो बात कीता एहलान के इंदर सरकार तो हडा ने नुकसान दी पूर्ती लेई पंज़ा हजार करोड मुआबजे दी मांग कर रहे हैं किसान जथे बंदियां सुल्तानपुर नोधी मीच 18 दिन बाद पूर्या तुस्सी बंच पे आप पाड 95 फुट तो वद चोड़े पाड़नू पूरण लेई लोका ने कीती दिन रात सक्त मैनत संत बलबीर सिंग सीचे वाल ने सहयोग देन वालियां संकता दा कीता तानवा अतलु द्यान अगर निगम चोड़ना तो पहला वाडबंदी नू लेके स्यासत पकी पार्त पूशना शुदी पतनी ममता आशू ने मान सरकार उते लगाए कटिया राजनीती करंदेल जाम विदायक गुरप्रीत गोगी ने जवाब दिन दिया के हाथ उसी कॉंग्रस दी क करनी दा फाल ही पुगत रहे तेहुन खबरा दा विस्थार आमादमी पाटी दी सरकार बनन तो बाद हर्याना विच भी विजली मुफ्त किती जावेगी ए एलान पंजाब दे वित मंत्री हरपाल चीमा ने कीता है हरपाल चीमा आमादमी पाटी दे सीनियर लीडर सुशील गुपता देनाल चंडिगण विखे प्रेश कॉंफरेंस का रेसन हरपाल चीमा ने किया कि हर्याना चे चाल रहे बिजली अंदोलन वेच दिल्ली दे मुख मंत्री और विम केजरिवाल ते पंजाब दे मुख मंत्री पगवंतमान वी हिस्सा लेंगे इस तो इलावा पंजा सरकार वलों हुनता कीते गए कमा दा वेर्वा देता ते पिछलियां सरकारा उते कई गंबीर इल्जाम लगाए हर्याना चे होन वालियां चोना नू लेकी आम आदमी पार्टी ने त्यार यां विट दितिया नहीं जोगतान पाउंगी और चौबिस गंटे बिना किसी रुकावट के तीन दोसौ यूनट दिल्ली में फुरिय और पास्ट अलेक्टिसिटी जो है हरे गर को अर्विन केज्रिवाजी की सरकार ने सबसे पहले दी आमाद्मी पार्टी ने सबसे पहले दी और उसके बाद उसके ब बड़ी प्रेस कॉंफरंस में पंजाब के लोगों के साथ वादा किया था क्या बादा था कि जितने भी पैंडनिंग एलेक्टिसिटी के बिल हैं जितने भी बिजली के बुकाए बिल हैं उन सबी को जबामाद्मी पार्टी की सरकार आएगी तब उन सबी को माफ किया जाए और दूसरा बादा था कि 24 गंटे 24 गंटे एलेक्टिसिटी जो है वो लोगों को कंटीनू मिलेगी उसमें कोई भी बादा नहीं डाली जाएगी उसमें कोई भी खट नहीं लगेगा और तीसरा सबसे बड़ा बादा था जोर्विंद केजडिबाल जी ने सरदार भगवन सिंग्मान जी ने किया था पंजाब के लोगों के साथ कि आपको 300 यूनिट पंजाब के लोगों को 300 यूनिट जो है वो मुफ्त बिजली फिरिया कास्ट अलेक्टिसिटी परमंत पंजाब के लोगों को मुफ्त दी जाएगी कि जब पंजाम में बीजे पी की सरकार थी जब पंजाम में भारतिय जंता पार्टी और शिरोमनी अकारी दल की सरकार थी एक हमारी पिश्वाडा कोल माइन थी जिससे हम कोल निकाल सकते थे इन लोगों ने इन भीजे भी बालों ने अकाली दल बालों ने उनसे सांड गांड की हुई थी वो पिश्वाडा कोल माइन लगाता 13 साल लगाता 13 एर कंटिनू 13 एर वो लगाता और बंद रही और पंजाब को उसका कोई भी फैदा नहीं हुआ आज पंजाब में जितने भी हर्याना के अंदर बिजली सबसे बड़ी समश्चा है कि चेच्छे-अठाट घंटे गाउं में बिजली का ट्रहा क्योवल के करिक्षिनों का 10-10 12-12 घंटे बिजली का कट रहता है शरकार आते ही 300 इनट बिजली के मुफ्त देगी यह आमने गोशना की है और हर्याना के लोगों को भी 24 घंटे दिलनी की तरस पे निर्बाद बिजली मिलेगी और हर्याना के लोगों को भी 25,000 रुपे सालना ब पंजाब के अंदर हम बता रहें कि हम 24 गंटे विजली दे रहें, डूवल का कनेक्शन हो, घर का कनेक्शन हो, चै कोई भी कनेक्शन हो, और एक घर कंदर जितने मर्जी कनेक्शन ले, हर मीटर के उपर 300 इनिट माफ है, और उसका कोई पैसा नहीं लगता हुआ। कबली गौर है कि पंजाब अधे दिलिदे विज आप सरकार ने विजली नू लेके दित्ळी गरंटी पोरिकादती है, अधे हुआखना काफ़ी दिल्चस्प होवे गा कि सरकार हर्याना दे विच भी अपना अही वादा पुरा कदी है जाकर नहीं दिल्ली दी राउज आविनियू कोट ने 1984 दे सिख विरोधी कतलेयाम दे मामले विच कॉंग्रस आगू जग्दीश टाइटलर नू बाश्रत जमानत दे दिती है इस दिनाल ही अदालत ने जगदीश टाइटलर नू दे श ना छटन ते सबूता नाल छेड़ चाडन दी हदायत दिती है जगदीश टाइटलर नू आज नीजी तोर उत्ते भी अदालत ची पेशोन ले किया गया है उद्ध टाइटलर नूँ जमानत मेलन उत्ते सिखा वेच रोज दी लहर फैल गई श्रोमनी ए काली दल दे प्रदान सुखवीर बादल ते पाच पालीडर मंजिंदर सिंग सिरसा ने टाइटलर नूँ जमानत मेलन उत्ते विरोध चुताया है जेल च बंद बलवन सिंग राजवाना दी पैन कमल दीप कॉर ने वी अदालत दे फैसले उते चिंता जाहर कीती है 1984 सिख दंग्या दे दूशी अते कॉंग्रसी आगू जग्दीश टाइटलर नूँ अदालत ने अगाउं जमानत देती है जिसने हुन सिख पाई चारे अते स्यासी आगूआ दे वलों विरोध जताया जारी है इस मामले ते हुन लगपग स्ताई 28 साला तो जेल विच बंद बलवन्त सिंग राजवाना दी पैन कमल दीप को राजवाना दा इक प्यान जारी हुय है सोशल मीडिया अकाउंट दे पोस्ट जारी करते हुए पैन कमल दीप को राजवाना ने लिख्या साथी कौम दे आगवादिया आवाज किन्नी कमसोर बेवस अते लाचार है जेहडी हजारा निर्दोश सिखा दा कतलियाम करन वाली कॉंगरसी आगवादे टोले दे प्रमुख आगू जब्दीश टाइटलर नो सर्फ गिरफ्तार करवाओं ली कानूनी सिस्टम तक आते सरकारा तक 49 साला बाद भी नहीं पहुंच रही इसे लई एहे आवास वीर बल्वंत सिंग राजवाना जीते मामले विच खामोश है जेहडे 28 साला तो जेल विच अते 16 साला तो फांसी चक्की विच बैठे अपने केस दे होण वाले फैसले दा इंतसार का रही ने इस कमजोर बेवस लाचार आवास दे कारण ही पिछले 12 साला तो केंदर सरकार वीर राजवाना दी अपील दे कोई फैसला करन तो ताल मटोल का रही है इसनों कौम दी तरास दी ना किहा जावे ता की किहा जावे होते ही जगदीश टाइटलर नो अगाउं समानत दें पी पाजपागों मंजंदर सिंग सिरसादावी ब्यान समने आया है जिना ने इस फैसले दी नंदा किती है जिसके हाथ खून से रंगे हुए है जो इतना ताकतवर है जो मंत्री पद रहा है एमपी रहा और उसको के हाथ नहीं लगा सकता था आज उसकी अगर ट्राइल का मौका आया उसके गुनाहों का हिसाब लेने का मौका आया तो कोट उसको जमानत दे दे हमें बड़ा दुख है इस बात का हम इसको लेकर हाई कोट में जाएंगे और मैं ये भी कहना चाहता हूँ ये जो लोवर कोट जिस तरीके से बेन साफी कर रहे हम इसका भी कोटों से जवाब मंगेंगे हम छोडने वाले नहीं है हमें बहुत दुख हुआ है जानकर कि ऐसे घटिया आदमी को ऐसे बैमान आदमी को ऐसे कातल को जिसको अब तक गांधी परवार बचाता है आज उसको शर्न मिल रही है कोटों मुझे लगता है हाई कोट को इसका संग्यान लेना चाहिए और यह जानकर करनी चाहिए किस तरह से ऐसे 49 साल बाद जब सिखों को इंसाफ मिलने की बारी आई तो ऐसे आदमी को छूटने का कैसे मौका मिल रहा है जमानत कैसे मिल रही है और बड़ी बात है कि सजन कुमार भी इस तरह से बहुत जमानते ली थी लेकिन अंत में इंसाफ हुआ और पिछले चार साल से वो जेल में है और इसी तरह जगदीश टाइटलर तुम ला कोशिशे कर लेना पर बच नहीं पाओ पंजाब समेत उत्तर पार दे कई सुब्या विच हडा कारण काफी नुकसान हुया है पंजाबनियां किसान जथेबंदियां सरकार तो हडा कारण होए नुकसान दा ओimanaवजा देन दि मांग कारे ने हरे आना दे नूच वापरी हिंसा कटना संबंदी निंद्या मतावी पास कीता गया है किसाना ने खाल साइट संस्था होते केंदरी एजंसी दी रेट दीवी निंदा कीती है पाई अगस्तनू चंडिगर दे विची को होर मोचा लगन जा रहे है कि हडा दा मुआफजा लेंदे ले पाई अगस्तनू चंडिगर दे विची मोचा लगाया जावीगा इस दे जानकारी किसान मज़ूर संगर्ष कमेटी दे सुबा जनरस कतर सरवन सिंह पंदे ने बती है जथे बंदिगर दे मीटेंग विया और ओदे विच फैंसला कीता गया वा भी बाई अगस्तनू खड़ा दे रोरना मंकानू लेके चंडिगर विची मोर्चा खोलिया जाओगा ओहो मोर्चा सोड़ा जथे बंदिगर दो लड़िया जाओगा जेदी मुख मंग हैगी या भी केंदर सरकार लगपग पजाहजार क्रोड पर ये दा जड़ा उत्तरपार्ट दे सुबे या हाड़ प्रभाबत ओनना मापजा जारी करी ये नालती नाल कगर सबेद जिनने भी द्रयावा पजा भर्याने दे ओनना दा ठोसा अलकटनली प्र और सब्सकिता जावे आर इदे नाल प्रती एकड कसान नूझेट मापजा वा को पजाहजार पे तरह जावे इडे नालती चिडे काबज कसान आनया उनना अन्हान वापजा तरह जिय द्नार बशल मर केया उनना वेकला कर पिया जिनना दे कर टत गेया अननु पांजला कर प सब्सक्राइब बनाए जाबे और वाइसमले विर्जगारी बहुत या मजदूरानुजगार देन वास्ते दोस्षो देल्ली नरेगा त्रंत चालू किती जाबे यहें मंगानु लाहके जड़ा नू हर्याने देवेच जड़े पाज पावलों फिरकू पुना कराया जा रहा ओधे वास्ते निंद्या मता पास कीता और जबे मोती दी एडी खाल सा एड्स बेट जड़िया समाज से भी सस्था माने जड़िया लोग पकी काम करते हैं जबे उनना नू बदले दी पा किसाना नू मुआवजा दें धी गाल आख रहिए पर हाले ताक किसाना नू उहो मुआवजा नहीं मिली सुल्तानपूर लोदी नेडे सतलूच दर्याद तुसी बन विच पया पाड 18 दिन अबाद बोले सोने हाल दे जे कार्या विच पूर दिता गया ए बन पूरण लेई पंजाब दे लोका ने दिन रात एक कीता होया सी ए पाड लगपाग 925 फुट तो वद चोड़ा सी सतलूच दर्याद तुसी बन तुटनना ले लाके विच पारी तबाही मची सी सतलूच दर्याद तुसी बन दास्ते 11 जुलाई दे दर्म्यानी रात नो दो थामा तो टुट गया सी देर रात बन पूरे जान उते रासबा मेंबर संथ बलवीर सिंग सीचेवाल ने पंजाब दे लोका दा तानवात कीता जड़े वाकवाक जिल्या विचो लगातार मिट्टी दिया ट्रालिया लेके बन पूरण ले आरे सर्थ सब्सक्राइब जोदयां दिया जोना दानियां दिया वारुपकारियां दिया दया बन ना दिया जिना ने पेस अलाके दी भाँ फडिया तुसी देखोंगे चीज बना हाया ते कल भी है ते लगातार पानी जा रहा थी जिमें सब्सक्राइब गादबदरों इसे था कार्यों भाधा जावर। रहोतां जिसके पर आठाब आधा युट से अगरागी देखोंगेजां होतार बन ना देखोंगें लुद्यानाची नगर निकम चोना दे एलान तो पहला होई वाड बंदी नु लेके स्यासत गर्मा गई है सापका मंत्री पार्थ पूशन आशु दी पत्नी ममता आशु दा वाड रिजर्व कर देता गया है एस मगरो मंता आशु ने मान सरकार उते कटिया राजनीती करन दे दोश लगाए ने इस दे जवाब वेच विदाय गूर प्रीद गोगी ने कहा कि पिछली सरकार ने 2018 वीच वाड बढाके लाक्यानू गलत तरीके नाल मर्च कर देता सी और ममता आशु कॉंग्रस दे करनी दा ही फाल पुगत रहने गोगी ने कहा कि हार सरकार अपने तरीके नाल कुछ बदला कर दिया है एस तहत ही वाड बंदी कीती गई है दस देए कि ममता आशु तो इलावा कई होर कॉंसलर भी नवी वाड बंदी उत्ते इतराज चता रहे ने लुद्याना दे विच्छ नगर निगम चोना तो पहला वाड बंदी दा एलान का देता गया है जोन डी दे विच्छ निगम अधिकारियां वलो नक्षा लगा देता अधिकार वाड बंदी दा परपस अशी सारे नक्षे नुग राशनलाइज किता है तान जो सारे वाड एक बराबर हो जांड सारे अरिया दा पॉपुलेशन सर्वे डूर जाके करतार जाके सर्वे किता गया सी ते सर्वेच जो अबादी होके आई है उस अबादी दे अनु देता गया है तान जो हर एरिया दी बराबर रेप्रेजेंटेशन पॉर्पॉरेशन हाउस लिच रहे है उना ने एहे इल्जाम लगाएने के चूठ दा सहारा लेकी आम आदमी पार्टी दे विदाइका नी वार्ड बंदी करवाई है उदे इस मामले दे विचे विरोधी आगूवी लगातार सरकार दा विरोध का रही नी इस मामले दे विचे आप आगूदा कहना है कि हर सरकार अपने तरीके नल कुछ बदला का दिया अधे वोड उन्हें ही रैंड ये पर वोड बंदी जरूर बदली गई है नक्षा लाग गया था ये मतलब हो गया भी तकरीमन सप्तंबर चेलेक्शन होना चाहिए थे वोड उन्हें नहीं हाद बंदियां जरूर चेंज किते हैं हमारे गलियां काट के एरिये थोड़े अगे बिचे किते हैं बस इनक फरक पाया गया गया नहीं वदाया नहीं गया क क्रीबन पंद्राक सो वोड वड़ा ही गया उधे पैरामिट्र रख्या गया भी दास के आरदे अंदर बार रवे भूट कोजी ये था हर सरकार चेंज कर दी हार रेकदा अपने सा अवदा हुंदा है कई हैं कई हैं कई हैं कोई केंडिये हुन देख लेंदी हुन दी अभी जदो जदो को हाद बंदी या कोई वाड बंदी देवेचे को चेंज होंदी है के जड़े ने के थोड़ा हल ज़ल ज़ंदी है बाकि तुसी आप ही कह रहे हुं कि कहीं हैं खुशी हुई ज़दे लगया हुएगा पर पर कितने साध्टे हलकें दी वेचता सी तो प्रीबन जड़े साड़े पहले आजड़े सहे जिस तचेरी नी थोड़ी बनी जिते कोई वोड ज्यादा सी उनुकट आया बाकि इल ध्याने दे बास्ते लोगां बास्ते बहुत अच्छा है क्यों कि पिछनी सरकारा ने जड़े इंटर्नल शैर दे बार सीगे उन्हों छोटा करें वा अच्छली हर बंदे ने अपने तोरते अपने इसामनार सिस्टम ना है असी जो फेक्स जड़े सीओ ही रखें जिकर योग है कि लुद्याना नगर निकम दिया चोणा नवंबर दे विच्छो सकतिया ने इसे करके ही वाड बंती लगाई गई है ता जो विरोधी पार्टिय ने आप सरकाते लगाई है अला कि अस मामले दे विच्छ आम आदमी पार्टि दे विच्छ गोगी दा कैना है कि जेकर किसे वी व्यक्ती नूँ वोड बंदी तो इतराज है तो अपना इतराज दाखल करी अधिकारी देखनगे कि होना दे इतराज किते तक सही ने आते उस म जोड़े गैंक्स्टर विक्रम बराड नूँ कोट का पूरा पुलिस ने दिल्ली तो ट्राजिट रिमांड होते लेक्ट कोट विच पेश कीता इस तोरा अदालत ने पुलिस नूँ विक्रम बराड दा तिन दिना दा रिमांड दे दिता है इस मामले विच्छ दीएस पिक कपूरा शमशेर सिंग शेर गिल ने किया के मुल्जम तो बारी की नल पुछिएच कीती जावेगी अते होर ताथ इकठे कीते जाड़ के पंजाब पुलिस गैंक्स्टर लॉरंस विश्णोई दे करीबी गैंक्स्टर विक्रम बराड नू पंजाब लेकी आ चुकी है जिस्टो बाद कोटकुरा पुलिस ने एश रेणी दे गैंक्सटर विक्रम बराड नू फरीटकुर्दी जिला आदालत दे विच पेश केता जिधे आदालत ने गैंक्सटर दा तिन दिनादा पुलिस रिबार्ड दे दिता है जदों साल दोहजार इकी दे विच कपड़ा कारोबारी तो फिरोती मंगन दे मामले विच पुलिस ने विक्रम बराड खिलाप केस दर्च किता सी जला पुलिस उसनों दिल्ली तो प्रोडक्शन वरांट ते लेकी आई है इस मामले दे विच दीएसपी कोटपुराश अमशेर सिंग गिल ने किहा कि दोशी दी भारी की नाल जांच किती जावेगी अते पुछे किछ दुरार कई ताथ सामने लियाउंती वी कोशिश किती जावेगी छाए सामने लिया पुछेश कर्के सारे सोर्स पता नमाया क्योंकि कि असस्पी आप बड़ीकिन लिना केसी से उपर नजे रख दे हैं तो सो देवेच नगेवसी एही कारवई करना रहा है। अजी है ता उपर लिश रहनी दिया जिए दूसरे पास से अटाया चाहिएगा। इस करके इनु बारों लेंदा गया सिया। पहलना साधे को लिए जास्टाम। जल्दी ट्रेयल शुरू होगा। जिकर योग है कि पुलिस ने दोशीनू आदालत देविच पेशकर के छे दिना दा पुलिस रימाण भंगया सी पर आदालत ने सिर्फ दिना दा पुलिस रिमाण की दिते है। विक्रम किलाफ कोटकपुरा शहर दे विच पच्री लाख दी फिरोती मंगन दा मामला दर्च है दाजिये की गैंक्स्टर विक्रम बरार नू दस दिन पहला यू एई तो गिरफतार कारके पारत लियांदा क्या सी विक्रम बरार नू लॉरस गैंग दा खास मेंबर मन्या जानते है अजहे दे विच पुलिस उस तो पंजाबी गायक सिद मुसे वाला दे कतल पारे वी कुछ गिच करेगी विक्रम बरार दे कोटकपुरा विचे के देरा प्रेमी दी हत्या करन दे भी दोश लगे ने कतल को पहला विक्रम बरार ने देरा प्रेमी दी रेकी किती सी पंजाब विच पिछले लंबे समय तो लगातार बेदबी दिया कटनामा वापर रही याने हुन इक नवा मामला बठिंडा दे पिंड गोबिन पुरा तोस सामने आया है जिते एक नशेडी ने गुर्दवारा साहब विखे बेदबी दी कटनानों अंजाम दिता इन शेडी नंगे सीरा ते जुत्ती सणे गुर्दवारा साहब दे अंदर दाखल होया ते गोलक तोड के पैसे चोरी कर ले इस सारी कटना गुर्दवारा साहब च लगे CCTV कैमरे च कैद हो गई पुलिस अधिकारियन सार इस मामले च दो लोगा खिलाफ मामला दर्च कर लेया गया है पुलस ने दोशी नू काबू कर लेया है जड़के एक होर नौजवान दी पाल की तीजारी है सिरी गरु गरंत साहिब जी दी बेद भी होंता सलसला लगाता जारी है ताजा मामला बठिंटा जले दे पिंड़क गोबिंद कुरा तो सामने आया है जथे एक नशेडी बलो गुर्दवारा साहिब नो निशाना बनाया गया इस मामले दे विचर डी एसपी दा कैना है कि बेद भी हते चोरी दी कटनारू लेकी दो लोका खिलाफ मामला दर्ज किता गया हते एकनू किरफतार का लिया गया जातकी तुझे दी पाल किती जा रही है जी इन आवर लो रात समय गुर्दवा साफ दे अंदर जाके जिन दे शूप आए हुए ने शूप आके अंदर जाके गुर्दवा साफ दे गोलक दे विक्चे होए नहीं पैसे चोड़ी करें जी जो इसे दा आते हैं सी मकदवा नबर सौ डेटर चार अट तो रही है अंदर सेक्शन दो सौप चानवें चार सबस्तोंजा तैन्सवा सी एपी सी पीएस केंट रिजेस्टर केस रिजेस्टर करें जी जो एक फोटेज जना ने पेश किए ते जिटे फोटेज दे विचे कादमी जिदे पैराने वे शूप आया फिने वह अंदर जानदा नजरूंदा ग्रूप कर जारा साफ जो पै अधर साथी इस्टिकेशन चाहूगा देपारडिंगा बिलकुली 200 प्चान में से ही है कोई मर्यादा दा त्यान ना रखे जी शूप आके जहां कोई ऐस तरह गंदे पैर जा गंदे कोई ना कोई शी तो लैकि अंदर गुल कर ची जानता है इसकर कि शेक्शन 255 में लाई है अधर जिस वन नो अंदर जाके शूप पाके जिया है एक गोल को विच्चे पैसे करते हैं ना कि मारा साथी बेड़ बर नार्ड ने कोई छेड़का ने कोई शेड़का ने कूई इसन हुन तक दिया मुख खबरा त जानदे चात पाउंदे आज दिया खास-खास खबरावते आमाद्मी पार्टी दी सरकार बन उते हर्याना जमुफ्त बिजली दववादा कैबिनेट मंत्री हरपाल सिंग चीमा ने किहां हर्याना ज चल रहे अंदोलन वेच अर्विंद क सिख दंग्या दे दोशी जगदीश टाइटलर नूँ जमानत मिलन उत्ते गर्माई सियासत सुखवीर बादल ते मंजिंदर सिंग सिर्सा ने टाइटलर दी जमानत दाकीता विरोध राजवाना दी पैन कमल दी कौर ने भी जमानत उत्ते इत्रास जताया 22 अगस्त नूँ चन्डिगर्च शुरू होवेगा दिली वांग वड़ा मोर्चा पंजाब दियां 16 किसान जथे बंदियां ने मीटिंग तो बात कीता एहलान के इंदर सरकार तो हडा ने नुकसान दी पूर्ती लेई पंज़ा हजार करोड मुआबजे दी मांग कर रहे हैं किसान जथे बंदियां सुल्तानपुर नोधी मीच 18 दिन बाद पूर्या तुस्सी बंच पे आप पाड 95 फुट तो वद चोड़े पाड़नू पूरल लेई लोका ने कीती दिन रात सक्त मैनत संत बलबीर सिंग सीचे वाल ने सहयोग देन वालियां संकता दा कीता अगर निकम चोड़ा तो पहला वाड बंदिनू लेके स्यासत पकी पार्त पूशना शुदी पतनी ममता अशुने मान सरकार उते लगाये कटिया राजनीती करंदेल जाम विदायक गुर्प्रीत गोगी ने जवाब दिन दिया के हाथ उसी कॉंग्रस दी करनी धा फाल ही ज्याब